नमस्कार, मैं बाबा अनिल Anil Majumdar, लखनऊ से। अक्सर मेरे पास लोग बाग आते हैं कि शमशान साधना सिखाइए। शमशान साधना कोई हँसी मजाक का खेल नहीं है। भूत प्रेत चुड़ैलों के बीच में, शमशान घाट में, नदी के किनारे, सुनसान जगह पे, जंगल में, गुफाओं में, पहाड़ों पे, यहीं पर तो होता है। आपके मन से डर हटेगा तभी तो आप शमशान साधना कर सकते हैं। लेकिन लोग बाग आते रहते हैं, मैं उनको कहता रहता हूँ सिर्फ एक कि आप किसी हॉन्टेड जगह में या शमशान घाट में या नदी किनारे या जंगल में, मतलब जंगली जानवरों का ना हो, वहाँ पर आप जो है एक रात बिताइए, एक या दो रात बिताइए, उसका वीडियो बनाइए, मुझ तक भेजिए। यदि मैं अप्रूव करूँगा तभी आपको सिखा पाऊँगा, अन्यथा नहीं। इसका मेरा एक मकसद है, वीडियो बनाओ या ना बनाओ, लेकिन कम से कम डर तो निकालो मन से, नहीं तो पता चला बीच अनुष्ठान छोड़ के भागे, सारा पाप मेरे पर आएगा, या तो वो पागल हो जाएगा या तो फिर जो है किसी काम का नहीं रहेगा। इसी कड़ी में दिल्ली के एक साहब थे, तो उन्होंने मुझसे संपर्क किया। मैंने उनसे कहा कि भाई देखिए, मैं सब कुछ सिखा सकता हूँ, लेकिन आप मेरी एक शर्त पूरा कीजिए। आप किसी हॉन्टेड, दिल्ली की जो सबसे भयंकर हॉन्टेड जगह है वहाँ पर रात बिताइए, एक या दो रात बिताइए, वीडियो बनाइए, अथवा शमशान, दिल्ली का जो शमशान घाट है वहाँ पर या यमुना नदी के किनारे आप जो है वीडियो बना के हमको भेजिए। अब ये बात जो है आई गई हो गई। करीब दो तीन महीने बाद, ये सन 2018 की बात है, उनका फ़ोन आया मेरे पास कि बाबा जी, मैं आपकी शर्त पूरी करने के लिए आज रात में मालछा महल, आपने सुना होगा, वहाँ जा रहा हूँ और पूरी रात रुकूँगा, और जैसे आपने कहा था नौ से तीन, नौ से तीन ही रुकूँगा, बस मुझको क्या-क्या सावधानी रखनी, क्या-क्या ले जाना है ये बता दीजिए। तो मैंने कहा ठीक है, आप यदि जाना चाहते जाइए, मेरा आशीर्वाद है, आपका कुछ नुकसान नहीं होगा, जान माल का कोई नुकसान होगा, लेकिन डर तो हो, डर को भगाना आपको। उन्होंने कहा आप जो जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा। मैंने कहा देखो, सबसे पहले अपने लिए खाना बना लेना, बनवा के ले जाना, क्योंकि जंगल है, जंगल के बीच में जो है आप कुछ नहीं पाएंगे। दूसरा, पानी की बोतल ज़रूर ले जाना, बहुत बड़ी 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 सी एक, जो रात भर आपके पानी का वो जो है वो ना हो। तीसरा जो है, आप अपने साथ कोई जो है डंडा या चाकू या कोई चीज़ ऐसे ले जाइएगा, और एक इमरजेंसी लाइट और एक टॉर्च जिसके बैटरी बिल्कुल नहीं हो ऐसा ले जाइएगा।
और सब कुछ ले जाके आपको ठीक नौ बजे पहुँच जाना है वहाँ पर। तो उसने कहा, ठीक है, आप जैसे आज्ञा करें। मैंने कहा, आप जो है उसके बाद जो है वो करिएगा। तो अब मैंने भगवान से प्रार्थना की, देवी माता से, कि उसका कोई जान माल का नुकसान ना हो, कम से कम उसके डर मन से हटे। ये जो है शायद 2018 या 19 की बात है, मुझको याद नहीं आ रहा, लेकिन हाँ ये जाड़े का मौसम था और अमावस के साथ उस दिन अमावस भी था, यानी रात में अमावस पड़ने वाला था, तो घोप अंधेरा होना लाजमी था। अब ये जो है क्या कहते हैं, भयानक चारों तरफ आप, आप जब मैं मालसा मालछा भवन के बारे में मैंने देखा तो भैया 20-25 किलोमीटर दिल्ली जैसे शहर में घना जंगल, बहुत भयंकर जंगल, वो भी जंगली जानवरों से भरा। हाँ, चेर चीत शेर चीते नहीं होंगे, लेकिन तब भी खूंखार जानवर तो है ही वहाँ पर। और वहीं पर चाणक्यपुरी में है और वहीं पर इसरो का बहुत बड़ा सा जो है क्या कहते हैं बिल्डिंग बनी हुई है इसरो की, और उसी जंगल में ही मालछा महल है। मालछा महल कहा जाता है कि फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ पच्चीस सन तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने इसको अपने शिकारगाह के रूप में बनवाया था। वो अक्सर यहाँ रुकते थे और जंगली जानवरों का शिकार करते थे। जंगल बहुत बड़ा था इसलिए वो वहीं रुकते थे। बहुत खूबसूरत महल बनवाया था। उसके बाद धीरे धीरे उसके क्या हुआ क्या नहीं हुआ कुछ पता नहीं चला। ये जो है प्रकाश में तब आया जबकि अवध की महारानी विलायत महल अपने पुत्री शकीना महल और पुत्र जो है शकीना महल थे और जो है उसका उनका बेटा था पुत्री शकीना महल और शहजादा अली रजा खान। शहजादी शकीना थी और शहजादा अली रजा खान, मतलब एक बेटा एक बेटी और 26 कुत्तों और 12 नेपाली नौकरों के साथ वो जो है दिल्ली के वीवीआईपी रेल दिल्ली रेलवे स्टेशन के जो वीवीआईपी जो होता है रूम होता है, मतलब पूरा बड़ा सा, तो वहाँ पर उन्होंने कब्जा जमा लिया। अब भाई रेलवे स्टेशन पर कब्जा जमा लिया तो अफरा तफरी मचनी है। वहाँ के लोगों ने, कर्मचारी ने बहुत कोशिश की कि उनको वहाँ से हटाया जाए, लेकिन वो हटी नहीं तो हटी नहीं। उनका एक था कि सरकार ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनकी सारी प्रॉपर्टी जब्त कर ली थी और वजीफ़ा बाँध दिया था कि सरकार मुझको मेरी जब्त की हुई संपत्ति को लौटाए, मैं यहाँ से चली जाऊँगी।
और उनके साथ बहुत सामान भी था। तीन लोगों के साथ तीस चालीस लोग थे। अब बताइए, कुत्तों सहित ये वो सब वीवीआईपी उसमें लॉन्ज में रहना रेलवे स्टेशन के, तो कितनी वो बात चलते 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 पता चला तत्कालीन इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी जी को पता चला। उन्होंने इसमें हस्तक्षेप किया और महारानी को एक दिल्ली में खूबसूरत सा बंगला अलॉट किया। लेकिन महारानी तो महारानी, बंगला उन्होंने देखा, लेकिन उनके नाक बहुत कि मैं अवध की महारानी हूँ, मेरे पास इतनी ज़मीन जायदाद है और ये छोटे छोटे कमरे वाले बंगला लेके मेरा तो गुजर बसर नहीं होगा, मुझको तो महल चाहिए। अब दिल्ली जैसे महल शहर में महलों की कमी तो नहीं है, लेकिन ऐसे कैसे कौन दे देगा। बहुत ढूंढते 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 घने जंगलों के बीच मालछा महल किसी ने उनको सुझाया और उसी को मालछा महल को उन्होंने अलॉट कर दिया उनके नाम से। अब महारानी अपने लाव लश्कर और करिंदों के साथ और कुत्तों के साथ और बेटी शकीना और बेटा अली रजा खान के साथ वहाँ पर उन्होंने बसेरा शुरू किया। कुछ परिवर्तन भी कराए, बड़ा सुंदर ढंग से उन्होंने सजाया वजाया सब कुछ था। मतलब रॉयल्टी, मतलब रॉयल फैमिली की वो देखिए कि जितनी चीज़ें थी सब बेशकीमती और एक महल के महारानी के अनुरूपी थी। तो वहाँ पर वो आराम से रहने लगी। बहुत साल बाद जो है क्या कहते हैं, उनको पता नहीं क्या डिप्रेशन में, मतलब बूढ़ी तो हो ही चुकी थी, उनको डिप्रेशन हुआ क्या हो, तो उन्होंने अपनी अंगूठी तोड़ी और उसका हीरा निकल लिया और उनका देहांत हो गया। कहा जाता है दस बारह दिन तक तो उनकी डेड बॉडी के साथ उनकी जो है क्या कहते हैं लड़की और लड़का चुपचाप रहे थे उसी महल में। फिर जब बदबू बदबू आने लगी तो लड़का और लड़की ने अपने नौकरों से खुदवा के उनकी कब्र वहीं पर दफना दिया उसी जंगल में। धीरे धीरे बात फैल गई कि हाँ महारानी बिलायत महल का देहांत हो चुका है। तो लोगों ने फिर जो है क्या कहते हैं मतलब तो लेकिन वहाँ पर किसी को घुसने की इजाज़त नहीं थी। घना जंगल था, कोई भी नहीं जा सकता। सिर्फ उनके करिंदे जो नौकर थे वही सब सामान वामान लाते थे और खाना पकाना सब कुछ वही सब करते थे और कुत्तों को खिलाना, उनको वहीं जंगलों में घुमाना सब कुछ होता था। एक दिन अचानक और उनकी जो बेटी, उन्होंने बिलायत महल के ऊपर बहुत बहुत ही बढ़िया ढंग से एक बहुत अच्छी किताब लिखी है, शहजादी शकीना ने, तो वो भी हुआ। टेलीफोन भी उनके पास था, हमारे ख्याल से शायद मोबाइल फ़ोन हो या कैसा हो, लैंड लैंडलाइन हो टेलीफोन का, लेकिन ना वहाँ बिजली थी ना पानी थी। उनके नौकर जो है पानी ढो ढो के लाते थे, कहाँ से लाते थे ये मालूम नहीं। अब धीरे धीरे समय बीतता गया। शहजादी शकीना भी एक दिन रहस्यमय ढंग से उनकी भी मौत हो गई, उनको भी दफना दिया गया। उसके बाद रह गए शहजादा अली रजा खान। रिष्ट पुष्ट, लंबे चौड़े, खूबसूरत से जवान थे, गबरू जवान थे। एक दिन क्या हुआ, अचानक जो है क्या कहते हैं, पाँच छः गुंडे बदमाश उनके वहीं पर महल में आ गए और लूटपाट करने लगे। किसी तरह से उन्होंने मुकाबला किया, कुत्तों ने मुकाबला किया, वो भाग गए। जो कुछ सामान उनके हाथ में लगा ले गए। तब सरकार ने उनको एक पिस्टल आत्मरक्षा के लिए और लाइसेंस मुहैया कराया, क्योंकि वीआईपी तो थे ही, शहजादे थे, अवध के शहजादे, जितना तो करना ही चाहिए था। सन शायद चलता रहा ये सब। शहजादे पढ़ने लिखने में, शहजादे बहुत पढ़ने लिखने, उनके शहजादी जो थी बहन, वो भी पढ़ने लिखने के बिलायत महल तो बिलायत महल थी, वो भी पढ़ने लिखने थे, तो किताबों की एक अलमारी भरी पड़ी थी किताबों से, खूब सुना। एक दिन पता नहीं क्या हुआ कि 2017-18 के बीच में शहजादे अली रजा खान का भी देहांत हो गया। और जो है क्या कहते हैं, वो अपने बिस्तर पर मरे हुए पाए गए। शायद इसरो के जो कर्मचारी थे वो अक्सर उनसे मिलने जाते थे खैरियत लेने के लिए। एक दिन वो गए तो देखा कि वो अपने बिस्तर पर मरे पड़े हैं। तो उन्होंने जब पुलिस को सूचना दी, पुलिस आई और पोस्टमार्टम के लिए ले गई। उसके बाद वो महल वीरान हो गया। फिर तो वहाँ जैसे बाहर आ गई। चोरों को जैसे पता चला उन्होंने सब वहाँ से सब गायब करना शुरू कर दिया। कीमती कालीन, गलीचे और जो है क्रॉकरी और जो भी जो भी सामान मिला सब। ऐसा कि बुक शेल्फ बहुत था, उसमें बहुत सी किताबें थी, किताबें भी लाद के ले गए, पता नहीं कहाँ बेच दिया होगा चोरों ने। इस तरह से एक दर्दनाक मौत हो गई। और वो जगह ऐसी हो गई भयंकर कि वहाँ दिन में जाने में डर लगता और रात में तो पूछी नहीं, वहाँ मेरा सबस्क्राइबर गया। अब जो है तब कोरोना शुरू नहीं हुआ था, जाड़े का मौसम था, चारों तरफ दिल्ली में ऐसे जाड़ा बहुत तेज़ होता है, चारों तरफ भयंकर धुंध कोहरा छाया हुआ था। उसी पर वो कम से कम दो तीन किलोमीटर जंगल के रास्ते पैदल चलते चलते ठीक नौ बजे वहाँ पर सीढ़ियाँ चढ़ के अंदर पहुँचा। तो उसने पहले पूरा मुआयना किया। महल किसी तरह से महल तो लग नहीं रहा था, कबाड़ खाना लग रहा था। सब उलट पुलट टूटे फूटे मेज कुर्सियाँ सब टूटी फूटी थी, गलीचे सब गंदे संदे उलझे पड़े हुए थे। तो उसने सबसे पहले जो है, मैंने उससे कहा था कि वहाँ के अतृप्त आत्माओं के लिए आप नॉन वेज ले जाइएगा। तो वो नॉन वेज बनवा के, मुर्गा मछली सब बनवा के ले गए थे, मटन वटन। तो उन्होंने एक प्लेट निकाला, प्लेट पर सब रखा और वहीं पर एक टूटी फूटी मेज़ थी, उसको कपड़े से साफ करके उस पर रख दिया। अचानक क्या देखते हैं कि क्या कहते हैं, पूरी पूरी प्लेट खाली हो गई। नॉन वेज कहाँ गया, कौन खा गया मालूम नहीं। उनके आंखों के सामने ऐसा हुआ। अब तो वो दहशत में आ गए। धीरे धीरे रात बीतने लगी। नौ नौ बजे वो गए। ग्यारह बारह बजे जंगल में अचानक किसी औरत की चीखने की आवाज़ आई बहुत ज़ोर से, और फिर दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ आई। उसके बाद सब शांत हो गया। फिर जो है क्या कहते हैं, धीरे धीरे बारह एक के बीच में उनको लगा कि कमरे में कोई चहल पहल हो रही है, दो लोग आपस में बातें कर रहे हैं। तो उसने उस कमरे में जाके देखा, झांका, टॉर्च जला के देखा, लेकिन कहीं कोई नहीं, सिर्फ चमगादड़ ही चमगादड़ थे, लेकिन फुसफुसाहट की आवाज़। फिर उनको ऐसा लगा कि जैसे कि क्या कहते हैं, किसी ने, किसी लड़की ने उनको ऐसे धक्का दे के ज़रा सा हल्का पुश करके वहाँ से निकल के चले गई हैं। वो पीछे पीछे गए। एक कमरे में उन्होंने देखा, हॉल जैसा कमरा था, वहाँ देखा कि वो एक कुर्सी पर बैठी हुई है। उम्र पच्चीस तीस के बीच में होगी, कोई महिला थी, खूबसूरत थी, बहुत सुंदर उनका चेहरा था, परियों जैसे देखने में लग रही थी, सफ़ेद रंग के कपड़े पहने थे, कीमती। और जैसी उनकी टार्च की रोशनी उस पर पड़ी और वो जो है एक अजीब सी निगाहों से देखते हुए वहाँ से गायब हो गई और पायलों की आवाज़ बहुत दूर दूर तक गूंजती रही। सरसराहट होती रही, भयंकरता बढ़ती गई, रात भी बढ़ती गई। तो उन्होंने जल्दी से कहा कि मैं इसका खाना खा लूँ, नहीं तो मेरा खाना रह जाएगा। खाना खाया, पेट भर के पानी पिया और फिर वहीं पर रह गए। फिर ऐसा लगा कि कोई नौजवान उनके कमरे में चहल पहल कर रहा है, देख रहा है उनको लगातार। और एक आध बार जो है क्या कहते हैं, उनके पास से भी गुजरा।
अब इतनी भयंकर रात भी हो गई थी और इतना भयंकर चमगादड़ भी थे और जंगल से बहुत ही जानवरों की चित्कार सुन रही थी। अभी तभी तो भैया पेड़ पर, वहीं पर पास में एक बड़ा सा पीपल का पेड़ था। उस पीपल के पेड़ पर जो है एक उल्लू बैठा और चिल्लाने लगा बहुत ज़ोर ज़ोर से। अब तो वो डर के मारे उसकी जान निकल गई। घड़ी देखा तो सवा दो बज रहे थे। उसने कहा, पौन घंटा मैं कैसे गुजारूँगा? उसके तो हवाइयाँ निकलने लगी। फिर एक समय ऐसा आया कि जैसे लग रहा है कि बहुत लोग घुस आए हैं और किसी को मार रहे हैं पकड़ पकड़ के। अब वो चिल्ला रहा है और मारते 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 उसकी चीख धीरे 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 तेज होते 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 हुए धीरे धीरे कम हो गई और फिर सब सन्नाटा छा गया। या ये देखना था तक वो दौड़, डर के मारे दौड़ा और बाहर की तरफ आया और दो तीन किलोमीटर का रास्ता था सड़क मेन रोड तक जाने का। वो पैदल चलते चलते पहुंचा तो देखा एक जो है कोई नेपाली टाइप का एक आदमी नेपाली टोपी लगाए और कुर्ता सलवार पहने चला आ रहा है, गठरी लादे कंधे पर। तो उसने मेरे सब्सक्राइबर ने को जान में जान है, कोई एक जिंदा आदमी तो मिला जंगल में। तो कहा, अरे भाई कहाँ जा रहे हो और कौन हो तुम? तो उसने कहा, मैं महारानी जी को ये सामान, घरेलू सामान है, उनको देने जा रहा हूँ, मैं उनका नौकर हूँ। क्या महारानी के नौकर हो? वहाँ कोई ना महारानी है, ना महाराजा है और ना कोई शहजादा, ना कोई शहजादी, वो तो वीरान भुतहा बंगला है, तुम कहाँ चले आ रहे हो? मैं तो जान बचा के वहाँ भागा हूँ, और क्या तुमको जान प्यारी नहीं है? जान प्यारी हो तो चले चलो मेरे साथ, मैं बाहर ही जा रहा हूँ। उसने कहा, बाबूजी जो मर चुका है उसको मौत से क्या डर है? मैं तो महारानी की, महारानी का ही काम कर रहा हूँ, उनको सामान पहुँचाना मेरा काम है, मैं सामान पहुँचा रहा हूँ। मुझ, मैं खुद मर चुका हूँ बहुत साल पहले। अरे भैया ये सुनते ही जो है उनकी रोंगटे खड़े हो गए। देखा वो आदमी एक छलावे जैसा गायब हो गया तुरंत ही। अब वो उनकी जान बिल्कुल सांसद में आ गई। प्यास लग रही थी, बोतल से पानी निकाला, गटगटा के पिया, बोतल खाली बोतल को वहीं फेंक दिया और जो है दौड़ते रहे दौड़ते रहे। जब थोड़ी दूर पर देखा कि एक बूढ़ी अम्मा पाँच लीटर का जो दूध का कैन होता है वो लेके चले रही कर, तो सब्सक्राइबर रुका कि अरे भाई अब आप कौन हैं? तो जब रुका तो वो भी रुक गई। तो कहा मैं महारानी को दूध देने जा रही हूँ। तो उसने सब्सक्राइबर ने कहा पागल हो गई क्या, वहाँ ना कोई महारानी है, ना महाराजा है, ना शहजादा है, ना शहजादी है, वो तो भुतवा है, जंगल है बिल्कुल, और महल भी बिल्कुल भुतवा, वहाँ इतना गंदगी फैली, वहाँ कोई नहीं रहता, और तुमको किसने कह दिया वहाँ दूध पहुँचाओ? कहता है खुद महारानी ने कहा। तो महारानी महारानी तो कब की मर चुकी, वहाँ कोई नहीं। कि मैं तो रोज़ दूध पहुँचाती हूँ। कि दूध पहुँचाती हूँ, तुमको यदि मरना नहीं इस उम्र में तो चलो मेरे साथ, अभी थोड़ी दूर रह गया, सड़क पर पहुँच जाते, वहाँ से कोई ना कोई रास्ता मिल जाएगा घर जाने का, जान प्यारी तो आ जाओ मेरे साथ। क्या वो भी कहने लगी, हा हा हा, हंसने लगी और कहने लगी बूढ़ी हो गई तो क्या, मुझको मौत का कोई डर नहीं, क्योंकि मैं भी तो मर चुकी हूँ। अरे भैया इतना सुनता उसकी बिल्कुल उसने देखा कि उस बूढ़ी का जो है धीरे धीरे कंकाल में बदलने लगा, बाल खुले हुए, और वो उसकी तरफ बढ़ी और चित्कार करता हुआ दौड़ा, दौड़ के दौड़ते दौड़ते निकला और सड़क पर आया। वहाँ पर कुछ पुलिस वालों की पिकेट थी, तो वहाँ गया। पुलिस वालों ने उसको रोका, कहो भैया कहाँ दौड़ के आ रहे हो, क्या हो रहा, कोई दंगा फसाद हो गया क्या? कह नहीं, या ऐसा ऐसा मैं अंदर गया था अपने गुरुजी की आज्ञा से मालछा महल के अंदर, वहाँ मैंने बहुत भयंकर भयंकर पूरी उसने दास्तान बताई। पुलिस वालों ने उसको एक गिलास पानी पिलाया, शांत होकर कहा बैठ जाओ। गाड़ी में बैठाया अपने, जो पिकेट वाली गाड़ी थी, और कहा देखो वहाँ जाना बिल्कुल मना है, लेकिन तुम गए हो तुम्हारी जान बच गई यही, अब इसी गाड़ी में बैठे रहो, अभी थोड़ी देर में सुबह हो जाएगी, कोई इधर से निकलेगा तो मैं तुमको, सवारी निकलेगा तो मैं तुमको बैठा दूंगा, फिर जहाँ जाना, जब शहर पहुँच जाओ तो जहाँ जाना चाहो वहाँ चले जाना। अब जो है क्या कहते हैं, मेरे सब्सक्राइब की जान में जान नहीं, वो बैठा रहा। करीब दो ढाई घंटे बाद उजाला हुआ, सड़क पे आवाजाही शुरू हो गई। पुलिस वालों ने एक पिकअप को रोका और मेरे सब्सक्राइबर को बैठाया। सब्सक्राइबर ने सबको धन्यवाद कहा और जो है नमस्कार करते हुए वो पिकअप पर बैठा और शहर की तरफ चल दिया। ये मेरी कहानी है मालछा बहन की, आपको कैसे लगी शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, comments ज़रूर लिख दीजिएगा। ये सत्य घटना है और इसमें असत्य कहने का कोई भी कारण नहीं बनता। दुख की बात यह है कि मेरा सब्सक्राइबर जो है कोरोना में ये करीब जो है, ये जो आखिरी समय कोरोना चल रहा था उसी में उसका देहांत हो गया और उसकी बॉडी को कोई देख भी नहीं पाया। डायरेक्ट वहीं से बॉडी ले जाके उसी में लपेट के जो बनाया था कोरोना किट, उसी में लपेट के जाके शमशान में जला दिया गया, कोई भी देख नहीं पाए। ऐसी दर्दनाक मौत मेरे सबस्क्राइबर की हो गई। लेकिन उसने जो है अपना काम किया और मुझको जो है पूरी पूरी कहानी बताई फ़ोन पे, और वो वीडियो भेजने वाला था, पता नहीं बीमार पड़ गया था, वीडियो नहीं भेज पाया। इस तरह से इस कहानी का अंत हुआ। कैसी लगी कहानी? नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।